हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। आज का व्लॉग स्टार्ट किया है मैंने दोपहर से और यहाँ पर मैं बना रही हूँ एबीसी जूस। तो मैंने कहा कि आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि मैं क्या क्या ऐड करती हूँ। मेरे पास जो है वो घर में ऑरेंजेस थे, कैरेट थी और कुकम्बर था और लेमन था, और जो मैंने कल हल्दी ड्राई करने के लिए रखी थी ना थोड़ी सी, वो भी पड़ी हुई थी। तो ये मैंने सारी चीज़ों को जो है वो कट कर लिया और मैं फ़टाफट से जो है ना वो बना लूँगी इसका बहुत ही मज़ेदार सा जूस। और मुझे मेरी बहन को तो बड़ा ही पसंद है, तो मैं एक दिन छोड़ के एक दिन ये ज़रूर बनाती हूँ। अच्छा यहाँ पर मैंने ये जो हैंड बीटर है ना ये ये ले लिया था क्योंकि मुझे इसमें काम करना बहुत आसान लगता है और काफ़ी टाइम से ये ख़राब था, तो मैंने अब इसको रिसेंटली सही करवाया। तो ये तो मेरा बहुत ही कोई ना फेवरेट हुआ हुआ है, क्योंकि जब मैं किचन में कोई भी काम करती हूँ ना तो ये बहुत ज़्यादा काम आता है। और जब से ये ख़राब हुआ हुआ था ना तो मैं इतना कोई परेशान हो गई थी ये कब ठीक होगा, तो फाइनली ये ठीक हो चुका है। और इसने इतने काम कोई आसान कर दिया ना, प्रॉपर पूरी मशीन मुझे निकालनी नहीं पड़ती, जूस वाली या फिर चॉपर वाली, कोई भी जो थोड़े बहुत काम होते हैं ना मेरे इसमें आराम से उसका जो है वो पेस्ट बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से जूस बना लिया था और उसके बाद मैंने डाल दिया इसके अंदर सॉल्ट। अगर आप लोगों को मीठा पसंद है, अगर मीठा डालना चाहते हो तो आप इसके अंदर स्टीविया भी डाल सकते हो, पर मैंने स्टीविया के बगैर ही जो है ना वो सिर्फ सॉल्ट ही डाला था, तो ये ऐसे भी काफ़ी मज़े का लगता है। तो मामा भी जो है ना वो आ चुकी थी, तो मैंने जो है ना फटाफट से उनके लिए भी बना लिया। वैसे वो ऐसी चीज़ें इतनी पीती नहीं, उनको नहीं पसंद आता ये वाला जूस ना, उनको सिंगल सिंगल चीज़ें, ऑरेंज जूस हो गया या सिंपल होता है ना, और भी कुछ ज़्यादा उनको कुकम्बर नहीं पसंद है। वो मुझे कहती है इसके अंदर वो मत डालो, मैंने कहा मामा, तो फिर उन्होंने, मैंने कहा मामा उसके बहुत सारे बेनिफिट होती हैं, तो फिर वो राज़ी होगी पीने के लिए। पर जो उन्होंने ये पिया ना तो उनको बहुत ही मज़े का लगा। तो यहाँ पर हमने फिर ये इंजॉय किया और मेरे हाथों को जो है ना वो इग्नोर करना, क्योंकि मैंने हल्दी जो है ना वो काट कर रखी थी जो मैंने कल आपके साथ शेयर किया ना, तो अभी तक उसका जो है हाथों से मेरे कलर बिल्कुल नहीं गया, बिल्कुल ही हाथ मेरे येलो हो गए हैं। तो अब आते हैं शाम की तरफ। आज मेरा हमारा प्लान था कुछ अच्छा सा बनाने का, तो यहाँ पर मैं बना मामा बना रही हैं केक, जो कि बहुत ही इजी है, मैंने बहुत बार शेयर किया है पर मैं आपके साथ फिर भी शेयर कर देती हूँ। मामा ने लिया है एक अंडा और हाफ़ कप चीनी, जो बड़े वाले जो इसके मेजरिंग कप होते हैं ना उसमें से जो दूसरा नंबर का जो कप होता है मुझे याद नहीं आ रहा, तो वो उसके अंदर मामा ने डाला था चीनी का, और यही ऑयल का जाएगा और यही जो है ना दूध का भी जाएगा। तो बस यहाँ पर चीनी डाल के इसको अच्छे से जो है वो मिक्स कर देना है और वही वाला कप जिससे चीनी ली थी उतना ही आपने इसके अंदर दूध डाल देना है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी वनीला पाउडर। अगर आपके पास वनीला एसेंस है आप इसके अंदर वनीला एसेंस भी डाल लो। तो यहाँ पर मेरे पास पाउडर ही सामने पड़ा था तो मैंने यही यूज़ कर लिया। अब उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी बटर एसेंस, जो कि मैं रिसेंटली लेके आई हूँ और फर्स्ट टाइम हमने ट्राई किया है, बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आया है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी लेमन एसेंस। ये तीनों एसेंस जो है वो ज़रूर केक में डालने चाहिए, बिल्कुल बाहर वाला फ्लेवर आता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि आपने इसको घर में रेडी किया है। अब इसके अंदर हमने जो है वन कप मैदा डाल दिया था। अब बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा बेकिंग सोडा डलेगा। यहाँ पर मेरे फ़ोन की जो स्टोरेज है वो फुल हो चुकी थी, तो ना इसलिए ये रिकॉर्ड नहीं हो पाया। मेरे फ़ोन का बहुत ही कोई मसला चल रहा है और मेरे साथ आज जो है ना, जो मैंने इतनी मुश्किलों से सारी चीज़ें रिकॉर्ड की है ना, ये मेरे से कुछ चीज़ें रिकॉर्ड हुई हैं और कुछ जो है वो स्किप हो गई हैं। कुछ मुझे लग रहा था वीडियो बन रही है पर नहीं बन रही थी, क्योंकि फ़ोन में इतना सारा सामान है कि मैं, मुझे समझ नहीं आती कि मैं वीडियो बनाने के लिए क्या क्या रिकॉर्ड करूँ। पर देखो अब मैं सोच रही हूँ कि मैं इसको थोड़ा खाली करूँ, इसमें से चीज़ें और डिलीट करूँ ताकि मैं वीडियो जो है वो बना सकूँ। पर आज मेरे साथ जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा प्रैंक हुए हैं वीडियो रिकॉर्ड करते हुए। खैर, यहाँ पर जो है ना इसका बैटर रेडी हो चुका था और अब मैं इसको डाल दूँगी मोल के अंदर। ये जो मोल है ना मैं छोटू सा लेके आई थी, एयर फ्रायर के अंदर भी अच्छे से फिक्स आ रहा था। पर मैंने आज सोचा था कि मैं जो है ना वो केक पतीले में बनाऊँगी, क्योंकि जो हमारा ओवन है ना वो इतनी प्रॉब्लम कर रहा है कि मतलब कि ऊपर वाली जो रॉड होती है ना, जो गैस होती है, वो ऊपर वाला ये जो है वो बेक नहीं होता, वो चलता नहीं है। अगर चल जाता है केक रख दो बनाने के लिए ना तो वो बंद हो जाता है, जिसकी वजह से केक इतना कोई मतलब कि ख़तरनाक बन रहा था और बेक होते हुए भी इतना टाइम लग रहा था, पता नहीं उसको क्या प्रॉब्लम है और हम लोगों को इतना पता भी नहीं कहाँ से ठीक होगा। तो फिर मैंने सोचा चलो इसको यूज़ नहीं करते, इसको छोड़ देते हैं हम, आज जो है ना वो पतीले में बेक करते हैं, क्योंकि मामा ने तो हमेशा ही पतीले में बेक किया है और मुझे भी ना ज़्यादा अच्छा लगता है पतीले में बेक करना, बहुत ही अच्छा बेक हो जाता है। आज आपके साथ मैंने कहा ये ये भी शेयर कर देती हूँ। यहाँ पर जो है ना मैंने बड़ी वाली कढ़ाई ली थी और मैंने इसके अंदर जो है वो स्टैंड लगा लिया था। अगर आपके पास स्टैंड नहीं, आप लोग मिट्टी या फिर नमक या जो आज वो छोटे छोटे से जो पत्थर मिलते हैं ना वो भी रख सकते हो। अच्छा, जब मेरी मामा केक बनाती थी ना तो वो पत्थरों के अंदर बनाती थी। जब हम, मुझे पता होता था कि मामा ने ये पत्थर शॉपर में डाल के इसलिए रखे हुए कि मामा ने जो है वो अगर केक बनाना हो तो मामा फिर वो बिठा कर फिर केक बनाती थी। तो यहाँ पर जो है ना केक तो रख दिया था मैंने बेक होने के लिए। अब यहाँ पर मैं बना रही हूँ चिकन स्टिक, जो कि जो मैंने वो वाला चिकन लिया जो मैंने मैरिनेट करके फ्रिज में रखा हुआ था, तो इससे ये बहुत आसानी हो जाती है। आप लोग भी रमज़ान के लिए मैरिनेट करके रख लो। इस तरह से अगर कभी दिल चाहता है ना चिकन वगैरह फ्राई चिकन खाने का, तो ये स्टिक बना कर खाओ, मैं बताती हूँ आपको बहुत ही मज़ा आएगा खाकर। तो मैं यहाँ पर जो है ना बस वही बना रही हूँ। मैंने स्क्यूज़र ले लिए थे। अगर आपके पास स्क्यूज़र नहीं है ना तो फिर आप ले लो, क्योंकि इतने महंगे नहीं हैं। <laughs> तो यहाँ पर मैंने स्क्यूज़र ले लिए थे, उसके ऊपर लगा लिया था चिकन। और अब मैंने ना इसकी स्लरी सी बनाऊंगी, इसका जो लिक्विड है ना जो इसके ऊपर कोट होगा वो बनाऊंगी। जो चिकन का आ, मैंने कोटिंग बनानी है ना वो मैं बनाऊंगी कॉर्नफ्लावर के अंदर, और जो बाकी मैंने एक और चीज़ बनानी है तो उसकी जो कोटिंग है वो बेसन की ही रेडी होगी। तो मैंने पहले सोचा फटाफट से जो ये चिकन है ना उसको स्क्यूज़र पे लगा लेती हूँ और बाकी इसकी जो मैरिनेशन या इसका जो मैंने लिक्विड तैयार करना है वो मैं बाद में रेडी करूँगी।
तो जी अब यहाँ पे आते हैं अपनी सेकंड चीज़ की तरफ। यहाँ पर मैंने ले लिया था आलू और जो मेरे पास स्लाइसर है ना उसके साथ मैंने इसको पतला पतला काट लिया था। काफ़ी बारीक जो है ना आपने इसको स्लाइस कर लेना है, इसके स्लाइस कट कर लेने हैं और उसको मैंने पानी में डाल के रख दिया था क्योंकि जैसे ही आलू काटो ना तो फिर ये ब्लैक होना स्टार्ट हो जाती हैं। अब मैं लगाऊंगी इसको स्क्यूज़र पे इस तरह से फ़ोल्ड करके, एक मतलब कि एक दूसरे के साइड इसकी चेंज करके आपने इसको इस तरह से लगा लेना है। और ये भी बहुत ही कोई मज़े के बने थे। और यहाँ पर जो है ना इसको हम लोग फटाफट से स्क्यूज़र पे लगा लेंगे। बस ये वाले जो दोनों चीज़ें हैं ना, आज हम लोगों ने यही डिसाइड की थी कि जिस तरह से स्क्यूज़र पे रेडी होती है ना, मैंने तो वो चिकन ट्राई करना था जो कि मैं हुसैनाबाद उस दिन खा कर आई थी क्योंकि मुझे वो काफ़ी अच्छा लगा था। और मामा ने ये ना Instagram पे इसकी कोई रील देखी थी तो उनको काफ़ी अच्छा लगा था। तो मामा मुझे बोल रहे थे कि बस आज अगर चिकन ट्राई होगा ना तो फिर ये भी तुम ट्राई करना और ये हमें खिलाना। तो मैंने सोचा चलो आज ये भी बना लेते हैं। तो बस यहाँ पर जो है ना फटाफट से हम इनके सारे स्क्यूज़र रेडी कर लेंगे क्योंकि इसको बनाते हुए थोड़ा सा टाइम लग गया था। तो यहाँ पर मैंने एक दो ही रेडी किया था, बाकी मामा और मेरी सिस्टर ने जो है ना वो सुकून से बैठ कर मुझे ये सारे रेडी करके दे दिए थे। तो बस यहाँ पर जो है ना ये रेडी हो जाएंगे। अब मैंने जो है ना इसकी जो लिक्विड बनाया था ना उसकी भी मैंने वीडियो रिकॉर्ड की थी, पर सैडली वो रिकॉर्ड नहीं हुई और मैं मुझे ख़ुद भी उसका सच में बहुत ज़्यादा दुख है कि वो रिकॉर्ड क्यों नहीं हुई। तो यहाँ पर मैंने जो है ना इसकी कॉर्नफ्लावर की स्लरी बनाई थी। इसके अंदर मैंने जो है फोर टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर लिया था और उसके बाद मैंने इसके अंदर सिंपल से सारे स्पाइसेस डाले थे और एक्स्ट्रा मैंने इसके अंदर जो है वो मिक्स हर्ब जो ऑर्गेनो लीव्स होती है ना वो डाले थे, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आया था। रेड चिली पाउडर, ज़ीरे धनिया का पाउडर, नमक, मिंट पाउडर, ये सारा कुछ डाल के मैंने इसकी जो है ना ये जो स्लरी लिक्विड है ना ये रेडी किया था और इसको कोट करके आपने रेडी करना है। और जो मैंने ये जो आलूओं के लिए बैटर बनाया था ना उसके अंदर मैंने डाला था one tablespoon cornflour, two tablespoon बेसन और वही सारे स्पाइसेस जो सिंपल से होते हैं। और इसको थोड़ा डार्क कलर देने के लिए मैंने इसके अंदर डाला था थोड़ा सा फूड कलर कि इसका जो बाहर से जो पोटैटोज़ मिलते हैं ना उसका काफ़ी डार्क डार्क कलर होता है। तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा फूड कलर डाला था जो आपको लिक्विड्स में डिफरेंस दिख गया होगा क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा येलो है और वो जो मैंने कॉर्नफ्लावर वाला लिक्विड बनाया है वो थोड़ा सा उसका जो वाइट वाइट सा कलर होता है ना वो वैसा ही है। तो बस आपने क्या करना है, अब इसको अच्छे से जो आलू वाले मैंने स्क्यूज़र रेडी किए थे ना वो स्पून की मदद से आपने इसके ऊपर अप्लाई कर देना है सारा लिक्विड और ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लगाना क्योंकि ये जो है ना वो थोड़े क्रिस्पी बनते हैं तो कोटिंग इतनी मोटी मोटी नहीं लगानी, इसका लिक्विड थोड़ा सा पतला ही रेडी करना है ताकि ये बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची से बने। और ये और अगर आप में से अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली काइंडली सब्सक्राइब कर देना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों को आज का मेरा व्लॉग कैसा लगा। तो बस यहाँ पर जो है ना अब हमारा सिर्फ फ्राइंग का काम रहता था और तकरीबन जो केक है वो मैं साथ साथ चेक कर रही थी। आपने ज़्यादा उसको चेक नहीं करना, बस तकरीबन पंद्रह मिनट बाद ए, एक बार चेक कर लेना है और फिर उसके बाद जब वो डन हो जाए तो फिर आपने उसको ओपन करके देख लेना है स्क्यूज़र की मदद से कि वो अच्छे से कुक हुआ है या नहीं हुआ। तो बस यहाँ पर अभी हमारा केक भी रेडी होने वाला था, थोड़ा ही सही टाइम था इसमें और तब तक हमारे जो पोटैटो स्टिक्स हैं ना, ये भी रेडी हो गई थी। अब मैं आपको दिखाती हूँ केक जो कि इतना कोई मज़े का जो है ना वो बेक हुआ था और इसका देखिए इतना ऊपर से भी इतना प्यारा कलर आया था क्योंकि ये जो हम क्या कहते हैं इसका लिड लगाते हैं ना, वो उसकी मदद से वो भी इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है जिसकी वजह से ऊपर से भी बहुत ही कोई अच्छा कलर आता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसको पतीले में ही आज बेक किया था क्योंकि पतीले में भी बहुत ही अच्छा जो है ना वो बेक हो जाता है। तो बस यहाँ पर जो है ना अब साथ साथ मैं, क्योंकि स्क्यूज़र पोटैटो मैंने कुछ ज़्यादा बनाए थे क्योंकि घर वालों को और मेरी सिस्टर को आलू वाली जो चीज़ें हैं ना वो बहुत अच्छी लगती हैं। तो वो तो बस साथ साथ फ्राई हो रहे थे। अब ये जो चिकन है ना, इसका भी लिक्विड मैं इसको अच्छे से कोट कर दूँगी। सिंपल अभी हमें उसको भी फ्राई करना है और यहाँ पर तकरीबन जब चीज़ें हाफ़ डन होने वाली थी ना तो फिर मैंने सोचा फटाफट से जो है ना वो चाय भी रख देते हैं और साथ में चाय भी रेडी हो जाएगी और जो हमारे ये जो फ्राइंग का काम है ना, ये भी साथ ही साथ ख़त्म हो जाएगा। तो फटाफट से जो है ना मैंने फिर चाय रख दी। और आप लोग मुझे बताना कि आप लोगों को भी चाय के साथ इस तरह की चीज़ें खाना पसंद है या नहीं पसंद। हमारे घर वालों को और मुझे भी काफ़ी पसंद है इस तरह से जो है ना वो चीज़ें बना कर शाम के टाइम ख़ुसूसन बना कर खाओ और इसकी कोई फ़ील ही अलग होती है। थोड़ी सी मेहनत होती है पर ये बनाने का और खाने का बड़ा मज़ा आता है। तो पर यह है कि रोज़ तो ऐसा काम नहीं हो सकता, कभी कभार महीने में एक दो, एक दफ़ा या दो दफ़ा तो ये चीज़ें जो है वो चलती हैं। पर अब तो रमज़ान आने वाले हैं, ये फ्राइंग और ये सारी चीज़ें जो है ना बनती रहेंगी और हम जो है वो खाते रहेंगे। पर इस बार मैंने सोचा है फ्राइंग जो है ना वो इतना ज़्यादा हम जो है वो नहीं बनाएंगे, थोड़ा हाथ इस बार जो है ना वो हल्का रखेंगे फ्राइंग आइटम पे। जो मतलब कि मेन मेन चीज़ें होंगी ना, जैसे दही बड़े वगैरह, ये तो जो है ना वो रेगुलर के हिसाब से जो बनते हैं ना वो तो ज़रूर बनेंगे। तो बस इस बार इरादा है कि फ़्राइंग की चीज़ें जो है वो थोड़ी कम हों और कोशिश भी करेंगे कि फ़्राई आइटम थोड़ा कम खाएं, एयर फ्रायर में बेक करके खा लें क्योंकि ये बहुत ही कोई अनहेल्दी है। कभी कभार ये सारी चीज़ें भी चलती हैं, इन चीज़ों को भी अपने साथ बैलेंस रखना चाहिए और बाकी अपनी हेल्थ को भी जो है ना वो बैलेंस करके चलते रहो तो मतलब कि ज़िंदगी अच्छी गुजरती रहती है। तो बस यहाँ पर जो है ना फटाफट से हमारी जो चिकन स्टिक्स हैं ना वो भी फ्राई हो गई थी।
तो जी यहाँ पे जो हमारा केक है वो बहुत ही ज़बरदस्त सा जो है वो बेक हो चुका था। तो जैसे ये बेक हुआ था ना, मैंने इसको रूम में रख दिया था ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए और फिर उसके बाद आपने इसको डीमोल्ड करना। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए, कभी भी केक को गरम गरम जो है ना वो डीमोल्ड नहीं करते केक, क्योंकि एक तो गर्म बहुत होता है, ऊपर से सॉफ्ट होता है, तो वो हमेशा जब आप इसको डीमोल्ड गरम गरम कर लेते हो ना तो वो टूट जाता है। तो आपने हमेशा बेक हो जाए तो फिर दस पंद्रह मिनट के लिए इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। फिर उसके बाद जब वो ठंडा हो जाए फिर डीमोल्ड करो तो काफ़ी अच्छे से जो है ना वो डीमोल्ड हो जाता है। और ये इतना कोई टेस्टी बना था ना, बहुत ही कोई मज़े का केक रेडी हुआ था। और बस मैंने इसको सबसे पहले, क्योंकि मेरा काफ़ी टाइम से दिल चाह रहा था केक खाने का और मामा के हाथ का, तो बस फिर मैंने फटाफट से इसको टेस्ट किया और खा कर सच में बहुत ही मज़ा आया। तो अब जल्दी से जो है ना अपनी टेबल लगा लेते हैं और अपनी जो शाम की चाय है वो इंजॉय करते हैं। और अगर आपका भी ये सब चीज़ें देख के दिल चाह रहा है इन सबको खाने का तो फटाफट से जाओ और इसको बनाओ, और थोड़ी सी मेहनत लगेगी पर जब आप इसको बना कर खाओगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा।
ठीक है।
यहाँ पर जो पोटैटो स्टिक्स है वो इतनी कोई मज़े की और इतनी क्रिस्पी रेडी हुई थी, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ इसकी क्रिस्पीनेस कितनी मज़े की बनी थी। तो बस यहाँ पर जो है ना फिर हमने अपना ये सारा मील एंजॉय किया और आई होप आप लोगों को आज का जो है ना वो मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो please like share comment and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching. फिर मिलेंगे एक अच्छे से व्लॉग के साथ। लव यू ऑल. अल्लाह हाफिज़ जी। Bye bye.